ये रिष्टा क्या कहलाता है कि आने वाले एपिसोड में आप पर हम देखने वाले हैं कि इस बार फाइनली अर्मान और अभीरा का डिवास होने वाला है अर्मान और अभीरा दोनों मिलकर निकल जाते हैं कोट के लिए जहाँ पर उन्हें गवाही देनी होती है और इस बार अर्मान ने तो ठाल लिया कि वो सची गवाही देगा और यहाँ पर अभीरा भी बिल्कुल ऐसा जूट नहीं कहना चाहती लेकिन कहानी में एक बड़ा टो अभीरा जड साब से कहते हैं कि हम दोनों की शादी जवर जस्ती हुई थी हम दोनों की मंजूरी बिल्कुल भी नहीं थी इस शादी में और यह बात सुनकर अर्मान जो है काफी जादा शौक में आ जाता है और बहुत गुस्से में भी आ जाता हुर अभीरा से काफे जाते ह उफासा जो हैं काफी जादा खुश हो जाते हैं और कोट वाले हैं पर उन्हें 15 दिनों के अंदर डिवॉस देने की लिए रजामंदी दे देते हैं तो वहीं आगे आने वाले पिसोड में हम देखते कि अर्मान जो है अब अभीरा से बात करने की कोशिश करने वाला है उससे क्यों जानना है कि अखिरकार अभीरा ने ये जूट क्यूं कहा और सभी कोर्ण के सांने उन दोनों की इज़्द का फालुदा क्यों बनाया तो वहीं आगे आने वाले पिसोड में हम यह भी देखने को मिले वाला है कि यहां पर अभीरा जो है आब वो दाधीसा को चैलेंज ट्राक दुबारा से आने वाले सीरल में जहां पर हम देखें कि बहिए यहां पर इस बार रूही मैडम जो है वो विद्धया को सारी सच्चाए बता देती है जहां वो बताती है कि रोहिचे शादी से पहले अर्मान और रोही एक दूसरे से प्यार करते थो और इस बात को लेकर विद्धय आपर काफी टेंशन में आते हैं और यहाँ पर उसने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया है यहाँ आपर हम देखने वाले कि विद्धय दादी साथ से कहेगे कि उन्हें रोही और अर्मान की शादी करा देनी चाहिए तो दोस्तों क्या सच में इस बार अर्मान और रोही की शादी होगी या नहीं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी अपडेट के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ